गुरू यार पिछली रात तक दम पागलो वाली थी हमारा फैंडम के नाम पे चूतिया काटा गया बोल्डम से नीन ठकान सब आ रही थी कि वो आ गया अपन के रियाक्शन को देखके तो पता ही सकते हो कि भाई हम सब की नीन भाग गई थी मगर फिर व्यार इस ट्रेले में बताने के लिए बहुत कुछ है ब्रूसुइन के बैक्मैन के लिए ये गौथम में ये उसका दूसरा साल होने वाला है मगर भाई इतने सारे डिस्रक्शन को दिखाने के बावजूद भी ये भी नजर आता है कि भाई अपना ब्रूसुइन अंदर ये अंदर और भी जादा तूटता जा रहा है उसे मेंटली बहुत ही जादा सफर करना पड़ रहा है अब देखो गुरू हमें ट्रेलर में पिक्चर की कहानी के बारे में कुछ भी नहीं बताय गया है लेकिन सेट पीसेस है बहुत बड़े बड़े सेट पीसेस है तो ट्रेलर की शुरुआत होती है रिडलर की खोट से जहांपे अपने कमिशनर गॉर्डन और उनकी टीम ने रिडलर को एक कॉफी शॉप पे पकल लिया है मगर वो था इंटेंशनली बात वहीं खतम नहीं हो जाती फोने एक क्लू देना चाहा रहा था नेक्स विडल के लिए अब है ट्रेलर की बात कर रहे है तो भाई उसका परफेक्ट मनी शॉट की कैसे भूल सकते है बाक्मैन का गोलिया खाने वाला सीन अब इससे पहले के ट्रेलर में आपको दिखता है कि बाक्मैन स्ट्रगल करता है गूलियों से मगर यहां पर ऐसा देखके लगता है कि बाई वो किसी जल्दी में नहीं है और नहीं अपने आपको किसी छुपाने की कोशिश में है कसम से गुरू दिखाने का तरीका एक्दम ओपी है उसके बाद हमें बाक्मैन का स्काइलाइट वाला लोगो देखने को मिलता है मगर इसमें इसे तोड़ दिया गया है और इसे किसी बिल्डिंग की छट पर डारेक्ली रखने के जिगा और इसी डायलोग के खतम होते होते हैं हमें जैसे पिछले ही ट्रेलर में दिखाया गया था कि जैसे जोकर मेकप वाले जैसे गुंडों से उलड़ रहा होता है जैसे ये डायलोग और ये सीन देखके ये बात तो पूरी तरीके से क्लियर हो जाती है कि यहाँ पे बैटमन अपना एक ब्रूटल प्रोटेक्टर है जो किसी उम्मीद की किरन से जादा एक बुरे सपने के बराबर है जो कोई नहीं चाहता कि उसके सामने आ पड़े इसी फाइट सीन में अपनको दिखता है कि भाई ब्रूस अपना स्ट्रगल कर रहा है इस बात का है कहीं में वो मेरी प्रेडिक्शन वाली वीडियो सच तो नहीं हो रही है कि वो कैलेंडर मैं से मिलने आया हो खेर देट वस जस्त थियोरी आप वो वीडियो ज़रूर देखना पसंद आएगी बैट्वन यहां भी एकदम पुरा गुस्से वाले रेज में है मतलब कि अगर आ गया है तो जान ले लेगा तुमारी ऐसी प्रेसेंस बनाया हुआ है इसके बाद अपन को कहानी में फीमेल लीड देखने को मिलती है जो कि आती है मेरी जोई क्राविट्स जहां पे इसका डायलोक सुनके तो यही पता चलता है कि बैट्सी अपना पिघल गया सेलीना बहुत ही बैतरी ने उसका टेंसन नहीं है मेरे को मगर ब्रूस तेरों को इसकी क्यों टेंसन हो रही है किसी suicidal psycho की तरह मौत के ऐसे करीब जाता है कि आह मार दे मुझे अगर मार सकता है तो और उसके बाद अपन को भाई Bruce के scars पे कुछ जादा focus कराया जाता है कि भाई उसके इतने दो साल के protection ने उसे क्या-क्या तौफे दिये हैं और यहाँ पे हलकी से थोड़ी हैरान करने वाली बात यह है कि भाई Alfred के चहर पे भी हमें एक थोड़ी scars देखने को मिलते हैं जो कि इससे यह भी पता चलता है कि भाई Alfred महाश भी अपने टाइम में hero हुर हुर है चुके है में भी हमें इस कहानी में थोड़ा उनका कुछ action देखने को मिल जाए सरकिस साब को लेकर picture के तीन-चार मिनेट इदर हुदर हो जाए न कोई tension नहीं है और अब इधर से पूरे trailer का tone change हो गया कसम से आर बैंकुन की गान फट जाती है Batman को बोलता है कि ये रुख जा भाई जवानी कंट्रोल करके रहा Batman पूरे mafia के लोगों के साथ अकेले ही लड़ रहा वो भी मेरे ख्याल से trailer में दो बार दिखाए गया ऐसे बीच मीच में हमें Selena भी एकदम proactive तोर से कहानी में नजर आती रहती है और वो भी अभी Batman के बारे में सब कुछ पूरा नहीं जानती है लेकिन खैर उसको ज़्यादा ऐसे कुछ फर्क नहीं पड़ता उसके भी कुछ अपने personal agendas है और उसका इसके उपरी काम तो गरम करके ठंडा छोड़ देना है ट्रेलर में में नई नवीली Batmobile भी देखने को मिलती है मगर एक चीज ऐसी है जो हमें ट्रेलर में इस तरीके से दिखाए गई है कि किसी का ध्यान उस पे न आ जाए अपने दोनों ही ट्रेलर में रिडलर को किसी Zodiac Killer की तरह दिखाए गया है कि वो किसी पैटर्न में सीरिल किलिंज कर रहा है एक आक सीन में तो भाई वो सीधे लाइफ स्ट्रीम मार देता है कि लोगों के बीच में और ये ट्रेलर बैटमैन को इंटर्नली मेंटली तोर से किसी कॉंस्पिरेसी के साथ जोड़ रहा है जो उसके पास से कनेक्टेड है जिसे हमें इस सीट पे देखने को भी मिलता है कि बैटमैन कैसे इस रिडलर की गुत्ती को सुलजा रहा है जिस पे नाम लिखा है लेट मेर मिचल, डिस्टिक अटर्नी जिल कोलसन और कमिशनर पीट सैविच और अपन लोग यहाँ पे यह जून करके चलते ही है कि भाई यह रिडल बैटमैन के लिए छोड़ा गया है रिडलर की ओर से और इन सब के साथ भी है एक हाइलाइटेड लाइन भी दी गई है कि भाई सिंस आफ माई फादर जिसका डारेक्ट सीधा रिफरेंस आता है अपनी वेंट फैमिली से कि भाई उनका भी कुछ ऐसा कनेक्शन है इस कॉंस्पिरेसी को लेखर और जिसका डारेक्ट कनेक्शन उनके डेट से भी जोड़ के देखा जा सकता है और फिर हमें एक और लाय लिखी हुई नजर आती है कि Renewal is a lie जो कि हमें इसके पिछले ट्रिलर में भी लाइस को देखने को मिला हुआ था और जो कि अब मेरे को जमन में आ रहा है कि थोड़ा थोड़ा एक इंसाइड मिल लई है कि चल क्या रहा है कहानी में यहाँ इसके अपन के पिछले वाले ट्रिलर में ही अपन को देखने को मिला था कि भाई बेला अरियाल का जो डेथ वाला सीन था कि भाई वो भी अपने गौथम के मेर के चुनाव के लिए लड़ रहे थे जिसे वो भी इस बिखडते हुए गौथम को दुबारे से खड़ा करेंगे और मेभी यह भी हो सकता है कि भाई रिडलर इन सारे लोगों को मार के स्पेशली पॉलिटीशन्स को किसी तरीके के कोई चीज़ एक्सपोस करना चाता है रिडलर नहीं चाता और इसी सच का पता लगाने के लिए भी बूस किसी भी हद तक जाएगा क्योंकि ठीक इनी सारी कॉंस्पिरेसी वाले सीन्स के बाद अपन को कहानी में बैटमान का प्योर हॉरर देखने को बिलता है मतलब कहते हैं ना की दबदबा बनाया हुआ है वो चीज़ तो में सेलीना बैटमान से फ्लर्ट कर रही होती है मगर इस सीन के दोरान में उसे जेनुनली डर लगने लगता है या फिर अगर आपने इसकी हैलोवीन वाली कॉमिक भी पढ़ी होगी तो आपको ये बात पता होगी कि सेलीना कार्माइन फैलकोनी की नाजाय जौलाद है जो कि उसका भी अपने बाप के साथ काफी तनाता नी चली है मगर यार बैटमैन का पागलपन और भी बढ़ता रहता है वो अकेले में भी गुस्सा है लोगों से लड़ते हुए भी गुस्सा है हर जगा गुस्सा है और ये अग उसके अंदर बढ़ती ही जाती है कि इस टेरर से भी उपर उटके हम गौथम के लोगों के लिए किसी डर से बढ़कर कोई उमीद बन सकते हैं मगर खैर यार ये सब बाते सुनने में बस अच्छी लगती है और बैटमैन की वीडियोस का सिलसला यहीं खतम नहीं होने वाला तुम बताओ कि तुम्हें ट्रेलर कैसे लगा और तुम्हारा फेवरेट सीन कौन सा था इसके अलावा अगर मैंने कोई बात मिस कर दी हो तो वो भी मुझे कमेंट से ज़रूर बताना और सबसे बड़ी बात कि भाई तुम्हारी थेओरी इस क्या है भाई इस ट्रेलर की डेप्थ बहुत ही जादा है काफी सारी चीज़े निकल सकती है तो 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 अपने उपीनेस मुझे कमेंट से ज़रूर बताना में भी नेक्स वीडियो में में इंचन भी मिल जाए इसके लाव अगर आपको स्टेव मिल जाएगी जहां पर मेरे फेस्बूक पेज के भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बिल जाएगी जहां पर मैं यही सारी वीडियो बहुत ही प्लीजिंग तरीके से एडिट करके विद कैप्शन अप्लोड करने लगा हूँ तो वहां मुझे फॉलो करके चेक आउट करना मत भूला और देखते रहिए तीजे एक्स्प्लेंग